Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. तो देखिए हमारा सेवन्थ चैप्टर चल रहा था जिसमें हमने 35 क्वेश्चन कर लिए थे। तो आप लोगों ने लर्न कर लिए होंगे, यदि नहीं किए हैं तो इनको बार-बार पढ़िए, सुनिए, जिससे कि ये याद हो जाएंगे, ठीक है। और अपने नोट्स जो हैं वो बनाते रहिए। तो चलिए उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 36 से, ठीक है। हमने पहले जो पार्ट था उसमें आंदोलन के बारे में पढ़ा था जो कि किसानों के द्वारा किया गया था। बिजोलिया किसान आंदोलन जो है वह धाकड़ जाति के किसानों ने प्रारंभ किया था। बेंगू किसान आंदोलन जो है जिसमें जो जागीरदार था अनूप सिंह था, ठीक है। उसके बाद बूंदी किसान आंदोलन जो है इस समय जो यहाँ पर नेतृत्व करते हैं राम नारायण चौधरी, नैनू राम शर्मा करते हैं। अलवर किसान आंदोलन महाराजा जयसिंह के समय हुआ था जब वहां पर जंगली सुअरों की संख्या बढ़ गई थी। और सीकर किसान आंदोलन में जो ठाकुर है वह कल्याण सिंह है। वहीं बिजोलिया किसान आंदोलन में हमने दो ठाकुर देखे थे, एक तो राव कृष्ण सिंह जो कि सबसे पहले चौरासी प्रकार के कर लगाता है और साथ में ही चवरी कर भी लगा देता है। पृथ्वी सिंह जो है वो तलवार बंधाई कर लगाता है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट जो आंदोलन करेंगे वह है जनजाति आंदोलन। तो राजस्थान में भील, मीणा, गरासिया ये सभी जनजातियां जो हैं इनके द्वारा भी आंदोलन किया गया। यहाँ पर भी समस्या जो है इसी तरीके की देखी गई क्योंकि इन पर शोषण हुआ था। तो क्वेश्चन 36 है, भीलों में जनजागृति का प्रसार करने वाले थे। भीलों में जनजागृति जो है यह प्रसार करने वाले थे गोविंद गुरु। नेक्स्ट देखिए, गोविंद गुरु ने कौन सी संस्था की स्थापना की थी? गोविंद गुरु ने कौन सी संस्था की स्थापना की थी? तो इन्होंने संप सभा की स्थापना की थी। मानगढ़ पहाड़ी पर कब संप सभा का आयोजन किया गया? तो यह जो सभा है जिसकी स्थापना करने वाले थे गोविंद गुरु, तो यह सभा मानगढ़ पहाड़ी पर 1943 ईस्वी में की गई थी, ठीक है। इस सभा का आयोजन जो है 1943 में किया गया था। और यहाँ पर भी समस्या वही थी, किसानों से बेगार लेना, लागतें लेना, ठीक है, भीलों को परेशान किया जाना। नेक्स्ट देखिए, आदिवासी जातियों के दूसरे मसीहा के रूप में जाने जाते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो पहले मसीहा हैं वो कौन है? भोगीलाल पांड्या, ठीक है, जिन्हें हम बागड़ के गांधी के नाम से भी जानते हैं। तो उन्हें हम आदिवासियों का जो पहला मसीहा है उस नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ दूसरा मसीहा जो है वह कौन है? मोतीलाल तेजावत। एक ही आंदोलन किसने चलाया था? एक ही आंदोलन किसने चलाया था? तो यह आंदोलन चलाने वाले थे मोतीलाल तेजावत।
किस आंदोलन को, किस आंदोलन में 21 सूत्री मांग पत्र बनाया गया? किस आंदोलन में 21 सूत्री मांग पत्र बनाया गया? तो यह एक ही आंदोलन ही था, ठीक है, जिसको किसने स्टार्ट किया? मोतीलाल तेजावत ने। 21 सूत्री मांग पत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मेवाड़ की पुकार के नाम से जाना जाता है कि मेवाड़ के महाराणा जो है वह पुकार सुने आदिवासी जातियों की। उदयपुर के महाराणा ने 21 में से कितनी मांगे जो है वो मान ली थी? तो उन्होंने 21 में से 18 मांगे जो है वह मान ली थी। नेक्स्ट देखिए 44 क्वेश्चन, डूंगरपुर बांसवाड़ा में जो भील थे इन लोगों को संगठित करने का श्रेय जो है किसको दिया जाता है? तो डूंगरपुर बांसवाड़ा में भील लोगों को संगठित करने का श्रेय दिया जाता है बागड़ के गांधी भोगीलाल पांड्या को और हरिदेव जोशी को। मीणा चौकीदारी करने के बदले में गाँव वालों से क्या लिया करते थे? तो ये लेते थे चौथ, ठीक है, चौथ वसूला करते थे ये गाँव वालों से। क्यों? चौकीदारी करने के बदले में। चौकीदारी करने वाले मीणा क्या कहलाए? तो भाई जो चौकीदारी करते थे और चौथ वसूलते थे गाँव वालों से, तो ये चौकीदार मीणा ही कहलाए। सरकार ने मीणा जनजाति पर कौन सा कानून बनाया था? तो 1924 में क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट जो है बनाया गया था मीणा जनजाति के लिए। नेक्स्ट देखिए, क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट जो 1924 में सरकार ने बनाया, उसमें कितनी आयु से अधिक के महिला पुरुष को प्रतिदिन थाने में उपस्थिति देनी हो, होती थी? तो यहाँ पर जो 12 वर्ष के अधिक थे मीणा जाति के लोग, तो उनको रोज जाना पड़ता था पास के थाने में और वहाँ पर अपनी हाजिरी देनी पड़ती थी। प्रजामंडल का क्या अर्थ है? प्रजामंडल का क्या अर्थ है? तो प्रजामंडल का अर्थ क्या है? प्रजा का मंडल अथवा संगठन। किसने कहा कि राजस्थान में जन आंदोलन तभी आरंभ हो सकता है जब वहाँ की जनता तैयार हो? तो ऐसा कहने वाले पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। वो कहते हैं कि किसी स्थान पर जन आंदोलन तभी हो सकता है जब वहाँ के जन यानी लोग तैयार होंगे। मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की? मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो जय नारायण व्यास ने 1934 ईस्वी में मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की थी। मारवाड़ प्रजामंडल के अध्यक्ष किसे बनाया गया? मारवाड़ प्रजामंडल का जो अध्यक्ष था वह किसे बनाया गया? तो भंवरलाल जो हैं इनको मारवाड़ प्रजामंडल के अध्यक्ष बनाया गया। भंवरलाल सर्राफ को अध्यक्ष बनाया गया था मारवाड़ प्रजामंडल का।
मारवाड़ लोक परिषद का गठन कब हुआ? मारवाड़ लोक परिषद का गठन हुआ था 1938 में रणछोड़दास गटारी की अध्यक्षता में। जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? जयपुर प्रजामंडल की स्थापना 1931 में हुई थी। कर्पूर चंद पाटनी और जमनालाल बजाज द्वारा जयपुर प्रजामंडल की स्थापना होती है। जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन कब हुआ? जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन कब हुआ था? तो यह 1936 में हुआ था, ठीक है। और राजस्थान का सबसे पहला प्रजामंडल यही है, जयपुर प्रजामंडल। तो इसकी स्थापना 1931 में होती है कर्पूर चंद पाटनी और जमनालाल बजाज के प्रयासों से, ठीक है। और 1936 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन किया जाता है। जयपुर प्रजामंडल में प्रजामंडल का कार्य किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? जयपुर प्रजामंडल में प्रजामंडल का कार्य किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? तो चिरंजी लाल मिश्र के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। जयपुर प्रजामंडल का पहला अधिवेशन कब हुआ? तो पहला अधिवेशन 1938 में होता है जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में। तो मैंने आपको क्या बताया था कि राजस्थान का सबसे पहला प्रजामंडल जो है जयपुर प्रजामंडल है। 1931 में इसकी स्थापना होती है, 1936 ईस्वी में इसका पुनर्गठन होता है और 1938 में जयपुर प्रजामंडल का पहला अधिवेशन होता है। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? 24 अप्रैल 1938 को बलवंत सिंह मेहता की अध्यक्षता में हुई थी। 1931 में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना, 1934 में मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना और 1938 में मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना होती है। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना में मुख्य भूमिका किसने निभाई? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना इसमें मुख्य भूमिका निभाते हैं माणिक्यलाल वर्मा, ठीक है। और माणिक्यलाल वर्मा जो हैं, जो कि बिजोलिया किसान आंदोलन के दूसरे चरण में यहाँ शामिल होते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 है, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना 1936 में हुई मघाराम वैद्य लक्ष्मण दास स्वामी के द्वारा, ठीक है। मघाराम वैद्य और लक्ष्मण दास स्वामी के द्वारा बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना होती है, ठीक है। ये चीज आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 61, बीकानेर प्रजामंडल का खुला अधिवेशन कब आयोजित किया गया? बीकानेर प्रजामंडल का खुला अधिवेशन कब आयोजित किया गया? तो यह 30 जून 1946 को राय सिंह नगर में आयोजित किया गया।
कोटा प्रजामंडल या हाड़ौती प्रजामंडल इसकी स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो यह नैनूराम जो शर्मा है, नयनुराम शर्मा, तो ये कोटा प्रजामंडल के क्या रहे हैं? स्थापनकर्ता रहे हैं, ठीक है। या हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसने की? नयनुराम शर्मा ने की थी। कोटा प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन जो है वो कब हुआ? तो मई उन्नीस सौ उनतालीस को कोटा में ही होता है कोटा प्रजामंडल का अधिवेशन। तो आज हम यहीं तक करेंगे, जहां हमने जो जनजाति आंदोलन वो पढ़ लिए हैं, प्रजामंडल आंदोलन पढ़ लिए हैं, और सभी क्वेश्चन आंसर जो आपके यहाँ चैप्टर में दिए हैं सभी के सभी मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर लिए हैं, ठीक है। तो आपको बुक जो है वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो देखिए थोड़ा सा मैं रिवाइज करवा देती हूँ प्रजामंडल के संबंध में कि सबसे पहले जयपुर प्रजामंडल की स्थापना होती है 1931 में कर्पूर चंद पाटनी और जमनालाल बजाज के द्वारा। जो दूसरा जो प्रजामंडल है उसके बाद स्थापना होती है मारवाड़ प्रजामंडल की, ठीक है, जय नारायण व्यास के द्वारा 1934 ईस्वी में। वहीं पर बीकानेर प्रजामंडल 1936 में होती है मघाराम वैद्य के द्वारा। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना होती है माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा और वहीं कोटा प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में पंडित नैनूराम शर्मा की अध्यक्षता में की जाती है, ठीक है। तो ये पांच प्रजामंडल जो कि आपके इस चैप्टर में दिए हुए थे, तो ये आपको बहुत अच्छे से याद रहने चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए यहीं तक आज हम करने वाले हैं और नेक्स्ट वीडियो जो है इसका एक और पार्ट जो है वो आएगा इस चैप्टर का, और उसके बाद ये चैप्टर आपका पूरा हो जाएगा। ये चैप्टर जो है वो आपका काफी बड़ा था, तो इसको बार-बार रिवाइज करिएगा, बार-बार वीडियो को देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.